दोस्तों, यदि आपके पास कोई एंड्रॉयड स्मार्टफोन है और आप चाहते हैं कि उसको हम अनलॉक करें घर बैठे, वो भी विदाउट डेटा लॉस। जी हाँ दोस्तों, विदाउट डेटा लॉस का मतलब कि हमारे फ़ोन में जितने भी फ़ोटोग्राफ्स हों, वीडियोज हो, फ़ोटोज हो, कुछ भी डिलीट ना हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी ऐसा सीखना चाहते हैं, आप अगर एक शॉपकीपर है, यानी कि अगर आप एक दुकानदार है जो कि फ़ोन को अनलॉक करते हैं, ये वीडियो आपके लिए तो है ही। साथ ही साथ अगर आप एक यूज़र है, फ़ोन को यूज़ करते हैं, आपका फ़ोन लॉक हो गया है, यूट्यूब पे वीडियो देखते हुए आप हमारे वीडियो पे आए हैं, बहुत सारे वीडियो देख लिया, कोई सोल्यूशन नहीं मिल रहा है, इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसी वीडियो में छुपा हुआ है अनलॉकिंग का मेथड। जी हाँ दोस्तों, पाँच लाख सब्सक्राइबर हमारे बहुत ही जल्द होने वाले हैं, तो ऐसे हमने इतना बड़ा माइलस्टोन क्रिएट नहीं किया है क्योंकि हमने अपने चैनल पे बेहतरीन कंटेंट दिए हैं, हर स्मार्टफोन से अनलॉकिंग से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो हैं। तो आइए चलिए यहाँ पे फटाफट जानते हैं कि किस तरीके से आप Oppo, Realme, Vivo, Xiaomi, Samsung, Mi, OnePlus जैसे स्मार्टफोन को आप घर बैठे अनलॉक कर सकते हैं, वो भी विदाउट डेटा लॉस के साथ। जी हाँ दोस्तों, विदाउट डेटा लॉस के साथ आप किसी भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन को अनलॉक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए जानते हैं किस तरीके से हम विदाउट डेटा लॉस ये सारे काम कर सकते हैं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोगों से एक स्पेशल सा रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आने वाली जो वीडियोज हैं उसकी नोटिफिकेशन जो है आपको मिलते रहे टाइम टू टाइम। तो चलिए यहाँ पे फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, आज जो भी फ़ोन आपका जब लॉक होता है ना, तो आप क्या करें, इस तरीके से स्वाइप अप करके यहाँ पे आपको इमरजेंसी कॉल दिखेगा। हर स्मार्टफोन में आपको इमरजेंसी कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो सेम इसी तरीके से यहाँ पे भी इस स्मार्टफोन में इमरजेंसी कॉल वाला ऑप्शन आपके लिए है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, डायल करके चेक करना है स्टार है जेड डबल नाइन और हैज कि क्या यहाँ पे आपका इमरजेंसी मोड वाला ऑप्शन जो इंजीनियर मोड वाला है वो ओपन हो रहा है या नहीं। आप अभी डायल कीजिए अपने फ़ोन में स्टार है जेड डबल नाइन और हैज, देखिए चेक कीजिए क्या ये ऑप्शन आ रहा है, ओपन हो रहा है। अगर ये ऑप्शन ऑटोमेटिक आपके फ़ोन में ओपन हो जाता है तो ये बहुत अच्छी बात है। जैसे ही ये फ़ोन का ऑप्शन ओपन हो जाए, आपको क्या करना है, सडनली मैनुअल टेस्ट का ऑप्शन को फाइंड आउट करना है। क्या ढूंढना है आपको, ढूंढना है मैनुअल टेस्ट का ऑप्शन। तो मैनुअल टेस्ट का ऑप्शन में आप इस तरीके से क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप मैनुअल टेस्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे, अभी देखिए यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना। यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। मैं आपको थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाई दे। ये देखिए, जैसे आप इंजीनियर मोड वाले मैनुअल टेस्ट पे जाते हैं, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा। अब इसको यहाँ पे इस तरीके से स्वैप कीजिएगा तो बहुत सारे पेजेस आपके सामने इस तरीके से आते जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अभी फर्स्ट टाइम आपको सबसे लास्ट वाले पेज पे चल जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है जो कि है रीड राइट कंप्लीट इंडिकेटर करके। यहाँ पे रीड राइट का ऑप्शन आएगा, इसको आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट टाइम में आप इसको ओके गलती से मत कीजिएगा, फर्स्ट टाइम में इसको आप कैंसिल कर दीजिएगा। सेम सेकेंड टाइम में इसको क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे ओके कर दीजिएगा। ओके करते ही आप यहाँ पे एग्जिट हो जाएगा इस पेज से और अब आपको यहाँ पे दूसरे मेथड के लिए अप्लाई करना है। दोस्तों वीडियो जो है काफ़ी हेल्पफुल, इसलिए गौर से देखिएगा। अभी यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, इस ऑप्शन में हमें बैक जाना है जहाँ पे हमने शुरू से आया था। तो यहाँ देखिए फर्स्ट तो असेंबलिंग टेस्ट प्रोजेक्ट है, इसको स्वैप अप करके डिवाइस डिबगिंग के ऑप्शन में जाइएगा। तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, sensor self test and calibration, पाँचवें छठे नंबर पे होगा। आप इसको क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे फ़ोन में देखिए दो सेंसर हमारा दिखाई दे रहा है। तो ज़रूरी नहीं कि आपके फ़ोन में दो, तीन, चार, पाँच, छः कितने भी सेंसर हो सकते हैं, ये फ़ोन के ऊपर डिपेंड करता है। जनरली रियलमी के फ़ोन में सात से आठ सेंसर देखे गए हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, दोनों को स्टार्ट कर देना है और किसी एक का पास होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ देख सकते हैं कि हमारे में दोनों फेल हो गया है। अगर ये आपके फ़ोन में भी दोनों फेल हो गया है तो आपको क्या करना है कि सेम इसी तरीके से एक बार बैक कीजिएगा और वापस से यहाँ पे सेंसर सेल्फ टेस्ट पे क्लिक कीजिएगा और उसको स्टार्ट कीजिएगा। जब तक ये पास ना हो जाए तब तक आपको ऐसा ही करते रहना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा दोनों सेंसर में से एक सेंसर पास और एक फेल हो गया, जबकि रिक्वायरमेंट हमें सिर्फ एक सेंसर की ही थी। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, इस तरीके से बैक करना है। आप नीचे से भी बैक कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे ऐसे ऑप्शन हैं जो कि आप कभी यूज नहीं किए होंगे, लेकिन आपको क्या करना है, अदर्स के ऑप्शन में जाना है। अदर्स के ऑप्शन में आपको जाते ही यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे मैनुअल टेस्ट वगैरह वगैरह बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको अप्लाई करना है क्या, यहाँ पे बस आपको एक ऑप्शन अप्लाई करना है जो कि है यहाँ पे देख सकते हैं रीडिंग रिसेट कंप्लीट इंडिकेटर। इस ऑप्शन को आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये पास का ऑप्शन आ गया। ये देखिए है ना, यहाँ पे हमारे सामने ये पास का ऑप्शन आ गया है, रीडिंग रिसेट कंप्लीट इंडिकेटर का ऑप्शन यहाँ पे हमारे सामने ये पास हो गया है। तो जैसे ये ऑप्शन अगर पास हो जाता है तो आपको क्या करना है कि नए नए यहाँ पे चीज़ों को सीखने के लिए हम हर वीडियो में आपको बताते हैं। तो जैसे ये वाला ऑप्शन अगर पास हो जाए तो आपको क्या करना है, बैक कर लेना है इस तरीके से। बैक करते के साथ ही यहाँ पे आपको क्या करना है, इसी ऑप्शन में आपको एक चीज़ ढूंढना है जो कि यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में आप बिल्कुल क्लियरली इस चीज़ को देख सकते हैं। यहाँ पे नीचे से इसको आप क्या कीजिए, बीच से स्वैप अप कर दीजिएगा। स्वैप अप करते ही आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिक तरीके से अनलॉक हो जाएगा, वो भी without data loss. Without data loss आपका फ़ोन यहाँ पे अनलॉक हो चुका है। कोई भी यहाँ पे आप गलती मत कीजिएगा, जो स्टेप आपको बताए जाते हैं वही आपको करना है। तो दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरीके के नए वीडियो में। Thanks for watching and bye bye.